हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पेपर में आज जो प्रश्न कराएंगे आपके पेपर में सेम टू सेम यही प्रश्न छपेंगे। फ्रेंड्स, आज जो हम सवाल कराने वाले हैं आपको, ये पूरे किताब का निचोड़ है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आप बस अंत तक देखिएगा और अपने पेपर में जितने भी प्रश्न करा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को आप एग्जाम में छाप के आइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला प्रश्न है। देखिए, ये पहला सवाल है आपका कि प्रतिरोध का मात्रक है, इसका ऑप्शन है एम्पियर, वोल्ट, ओम, कूलाम। तो फ्रेंड्स, जो प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध को हम कैपिटल आर से दिखाते हैं और प्रतिरोध का मात्रक जो होता है ओम होता है। और ओम को कैसे दिखाते हैं, ये सिंबल इस प्रकार से होता है। तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होगा फ्रेंड्स, आपका ओम होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी ऑप्शन है सभी ऑप्शन के बारे में बताते हैं। देखिए फ्रेंड्स, जो एम्पियर होता है ये आपका धारा का मात्रक होता है, इसको याद रखिएगा। एम्पियर किसका मात्रक है फ्रेंड्स, धारा का। इसी प्रकार वोल्ट किसका मात्रक होता है, तो विभवांतर या वोल्टेज का होता है। किसका होता है, वोल्टेज का, ठीक है। इसी प्रकार जो कूलाम है ये आपके आवेश का मात्रक होता है। फ्रेंड्स, ये जितने भी प्रश्न बताएं आपके पेपर में हूबहू यही प्रश्न छपेंगे और जितने मात्रक बताएं इसको आप याद रखिएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि किलोवाट घंटा मात्रक है, यानी किलोवाट घंटा किसका मात्रक है फ्रेंड्स। देखिए, किलोवाट घंटा को हम यूनिट भी कहते हैं, इसको भी आप साथ में याद रखिएगा कि किलोवाट घंटा को हम यूनिट भी कहते हैं। और किलोवाट घंटा किसका मात्रक है, तो ये आपका ऊर्जा का है। तो इसका सही जवाब होगा ऊर्जा। देखिए, अब यहाँ पे सभी का बता देते हैं। शक्ति का मात्रक क्या होता है, याद रखिएगा, वाट होता है। धारा का मात्रक अभी बताएं एम्पियर होता है, एम्पियर। और आवेश किसका मात्रक होता है, आवेश का मात्रक क्या होता है, कूलाम होता है, ठीक है। इस प्रकार बार बार आप पढ़ेंगे तो सभी मात्रक आपको इसी वीडियो में याद हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं तीसरा नंबर कि प्रत्येक चार ओम प्रतिरोध वाले चार चालक तारों को परस्पर समानांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध होगा। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रश्न को आप किस प्रकार से लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, करा चार ओम के प्रतिरोध है, इसमें चार चालक तार है, परस्पर समानांतर क्रम में जोड़ने पर, यहाँ पे इस लाइन को याद रखिए किसमें जुड़ा है, समानांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध। देखिए इसका डायरेक्ट एक फार्मूला होता है, आर इक्विवेलेंट होता है। और जब देखिए यहाँ प्रत्येक प्रत्येक प्रतिरोध, प्रत्येक प्रतिरोध लिख दीजिए, प्रतिरोध, ठीक है, प्रत्येक प्रति एक प्रतिरोध का मान लिख लीजिए और यहाँ प्रतिरोधों की संख्या लिख लीजिए, प्रतिरोधों की संख्या। देखिए इस अभी इस फार्मूला का यूज कब करते हैं, देखिए आपको दोनों विधि से बताएंगे। इस फार्मूला का प्रयोग तब करते हैं जब आपका प्रत्येक यानी एक प्रतिरोध का मान दिया हो और उसमें प्रतिरोधों की संख्या दिया हो, यानी कितने चालक तार आपका जुड़ा है, चार पाँच दस इस तरह चालक दिया हो और उसमें एक प्रतिरोध का मान दिया हो, तो डायरेक्ट इसी पर लगा दीजिए। प्रत्येक प्रतिरोध का मान कितना है, चार है, इसमें प्रतिरोधों की संख्या कितना है, चार है, चार से चार कटेगा कितना हो जाएगा, एक ओम हो जाएगा। इसका डायरेक्ट ऑप्शन से लग जाएगा, तो इसका सही जवाब होगा ए। इसको आप इस प्रकार से लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, किसी चालक में धारा का प्रवाह होता है। इस ऑप्शन को आप ध्यान से पढ़िए। देखिए धारा का प्रवाह होता है किसके कारण, इलेक्ट्रॉन द्वारा होता है, प्रोटॉन द्वारा होता है, न्यूट्रॉन द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स हमेशा याद रखिएगा कि जो धारा का प्रवाह होता है हमेशा इलेक्ट्रॉन के द्वारा होता है, तो इसका सही जवाब होगा इलेक्ट्रॉन। और फ्रेंड्स इसको साथ में याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन तो होता है लेकिन मुक्त इलेक्ट्रॉन याद रखिएगा, इसमें ऑप्शन में नहीं दिया है मुक्त इलेक्ट्रॉन, लेकिन आप याद रखिएगा कि जो धारा का प्रवाह होता है मुक्त इलेक्ट्रॉन के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट तुल्य है। आपको बताना है कि जो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, देखिए आप यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा, यहाँ पे कभी-कभी पूछता है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट, देखिए इसको सिंबल में दिखाते हैं इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इस तरह दिखाते हैं। इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जो मात्रक होता है जूल होता है, इसको याद रखिएगा। डायरेक्ट आपको ऑप्शन पूछ देगा कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मात्रक क्या होता है, जूल होता है। और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितने जूल के बराबर होता है, एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस जूल के बराबर होता है, इसको याद रखिएगा। चलिए ऑप्शन में देख लेते हैं कहाँ पे है, एक दशमलव छः गुणे दस में माइनस उन्नीस जूल, तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, ए होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे आपका अगला नंबर का सवाल है कि एक वैद्युत बल्ब 220 वोल्ट एवं 100 वाट अंकित है, उसके तंतु का प्रतिरोध होगा, यानी कि आपको प्रतिरोध बताना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे देखिए आपका फार्मूला होता है P equal to V square upon R होता है। यहाँ पे आपका आर ज्ञात करना तो आर बराबर क्या हो जाएगा, we square अपन पी होगा। यहाँ पे वी का मान कितना दिया है, 220 वोल्ट, यहाँ 220 का स्क्वायर कर लीजिए। पी का मान कितना दिया है, 100 है, तो यहाँ पे 100 कर लीजिए। अब इसको हल कीजिए, चलिए हल करके दिखाते हैं आपको। 220 है, 220 गुणे 220, अब 500 है तो 100 कर देखिए, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो, बाईस का बाईस में गुणा करेंगे चार सौ चौरासी हो जाएगा, ठीक है। और ये ओम है तो इसका मात्रक चार सौ चौरासी ओम होगा। चलिए ऑप्शन में देख लेते हैं चार सौ चौरासी दिया कहाँ पे है। देखिए इसका सही जवाब होगा आपका सी, चार सौ चौरासी ओम, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
देखिए सातवां नंबर का सवाल है कि आर वन व आर टू प्रतिरोध के दो तार समानांतर क्रम में जुड़े हैं, इनका तुल्य प्रतिरोध होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप इसका तुल्य प्रतिरोध समानांतर में जुड़े हैं तो तुल्य प्रतिरोध one upon R equal to क्या है, one upon R one plus one upon R two. ये ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन में कहीं नहीं दिया है, लेकिन इस रूप में दिया है तो कैसे लगाएंगे। देखिए आप तिर्यक गुणा करके देखिए, इसका यहाँ पर कर लीजिए आर वन, इसका इसमें करेंगे आर वन आर टू। चलिए इसको ऑप्शन में खोजते हैं कहीं पे, R one plus R two ये ऑप्शन नहीं होगा, आर वन आर गुणे ये भी नहीं होगा, आर वन आर टू। देखिए यहाँ तुल्य प्रतिरोध पूछा है फ्रेंड्स ना, देखिए तुल्य प्रतिरोध तो ये वन अपन आर का मान है ना, तो आपको आर का ज्ञात करना, तो आर इक्वल टू क्या हो गया, ऊपर चला जाएगा, R one R two upon R one plus R two हो जाएगा। चलिए देख लीजिए ऑप्शन में, तो ऑप्शन में कहाँ है, ये सी वाला ऑप्शन इसका सही जवाब है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है कि लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान होता है। देखिए लघु पथन का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट। अब जब आपके घर में शॉर्ट सर्किट होता है तो उस समय धारा क्या होता है, बहुत अधिक होता है, तभी तो आग लग जाता है शॉर्ट सर्किट होते समय। तो लघु पथन का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट। तो शॉर्ट सर्किट में पूछ रहा है कि विद्युत धारा का मान क्या होगा, तो जब लघु पथन होता है तो उसमें विद्युत धारा का मान बहुत अधिक होता है। तो देखिए बहुत कम हो जाता है, गलत, परिवर्तित नहीं होता है, गलत, निरंतर परिवर्तित नहीं होता, गलत। देखिए बहुत अधिक हो जाता है, यानी धारा का मान क्या होता है आपका, बहुत अधिक होता है। तो इसका सही जवाब होगा सी। आपका अगले नंबर का सवाल है कि फ्लेमिंग के दक्षिण, दक्षिण हस्त नियम में अंगूठा क्या दिखाता है। ठीक है, आप फ्लेमिंग के दाएं और बाएं हाथ का नियम जरूर याद कर लीजिएगा फ्रेंड्स, आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आता है। ठीक है, फ्लेमिंग के दाएं हाथ जो है उसके नियम के अनुसार जो अंगूठा है किसको दिखाता है, जो फ्रेंड्स अंगूठा है होता है वो बल को दिखाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बल। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि डायनमो परिवर्तित करता है। तो देखिए डायनमो को ही हम जनरेटर कहते हैं। अब जो डायनमो होता है याद रखिएगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। इसका सही जवाब देख लीजिए, इसका सही जवाब क्या है आपका ऑप्शन में देख लीजिए। देखिए यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका सी होगा। तो डायनमो परिवर्तित करता है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि चंद्रमा से देखने पर आकाश दिखाई देता है। फ्रेंड जब चंद्रमा से हम आकाश को देखते हैं तो कैसा दिखाई देता है, बैगनी, नीला, पीला, लाल। तो फ्रेंड्स चंद्रमा से देखने पर आकाश दिखाई देता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन में गलती हो गया, यहाँ पे आप डायरेक्ट याद रखिएगा कि चंद्रमा से देखने पर जो आकाश होता है हमें काला दिखाई देता है। ठीक है, कैसा दिखाई देता है, काला। ठीक है, यहाँ पे लाल की जगह पे आप काला कर लीजिए।
ठीक, इसका सही जवाब क्या होगा आपका? डी वाला ऑप्शन सही होगा। चंद्रमा से देखने पर आकाश कैसा दिखाई देता है फ्रेंड्स? तो काला दिखाई देता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि आसमान किसके कारण नीला दिखाई देता है। अब यहाँ पे बताना है कि जो आसमान होता है हमें नीला दिखाई देता है, किस परिघटना के कारण नीला दिखाई देता है। ऑप्शन है परावर्तन के कारण, अपवर्तन के कारण, प्रकिरण के कारण या वर्ण विक्षेपण के कारण। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा सी। तो आसमान जो होता है नीला हमें दिखाई देता है प्रकिरण के कारण। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। जैसे ऑप्शन में लाल का, पीला का, बैगनी का, हरा का। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें जो अपवर्तनांक सबसे ज़्यादा होता है वो बैगनी का होता है। और इसके साथ में देखिए आपको क्या याद रखना है, इस, इस प्रश्न का सही जवाब तो आपका सी होगा कि कांच का अपवर्तनांक अधिकतम होता है बैगनी में। इसके साथ आप याद रखिएगा कि किसका अपवर्तनांक कम होता है। जब अपवर्तनांक कम के बारे में पूछेगा तो वो ऑप्शन में आपका आएगा लाल, लाल का अपवर्तनांक कम होता है। लेकिन यहाँ पे अधिकतम पूछा है तो अधिकतम किसका होता है? बैगनी का। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है चौदह नंबर का कि एक उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी है बारह सेंटीमीटर, दर्पण की त्रिज्या पूछ रहा है। देखिए फ्रेंड्स इसको याद रखिएगा, त्रिज्या जो होता है, त्रिज्या आर से दिखाते हैं, वो जो होता है फोकस दूरी का दुगुना होता है। जो त्रिज्या होता है फोकस दूरी का दुगुना। तो देखिए दो गुणे कितना दिया फोकस दूरी बारह, तो बारह दूना के चौबीस, कितना सेंटीमीटर हो जाएगा? चौबीस सेंटीमीटर। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका? डी। कितना हो जाएगा आपका? चौबीस सेंटीमीटर। ये आपके सामने अगले नंबर का सवाल है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है। ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा कि समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है। तो समतल दर्पण की फोकस दूरी देखिए ऑप्शन है शून्य अनंत, दोनों हो सकता है, अनंत पच्चीस सेंटीमीटर या माइनस पच्चीस सेंटीमीटर। तो समतल दर्पण की जो फोकस दूरी होती है फ्रेंड्स अनंत होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? अनंत। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका सोलह नंबर का सवाल है कि वायु में प्रकाश की चाल, देखिए वायु में प्रकाश की चाल क्या है? तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड है, जबकि एक पदार्थ में इसकी चाल एक दशमलव पाँच और यहाँ पे गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड हो जाती है। तो पदार्थ का अपवर्तनांक ज्ञात कीजिए। देखिए पदार्थ का अपवर्तनांक एन बराबर क्या होता है? सी अपन भी होता है। सी जो होता है वायु में प्रकाश की चाल है और ये भी जो होता है माध्यम में प्रकाश की चाल। तो वायु में प्रकाश की चाल कितना दिया है? तीन गुणे दस पे आठ, और माध्यम में यानी एक पदार्थ में चाल कितना दिया? एक दशमलव पाँच गुणे दस पे आठ। देखिए दस पे आठ से दस पे आठ हो जाएगा, एक दशमलव पाँच से देखिए ये दशमलव हटाएंगे तो ऊपर जीरो हो जाएगा, यानी तीस हो जाएगा, बटा के पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह दूना के तीस, यानी कि आपका अपवर्तनांक कितना होगा? दो। इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका डी। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है उत्तल दर्पण से बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति होती है। जो उत्तल दर्पण होता है फ्रेंड्स, यदि उससे प्रतिबिंब कैसा बनता है? ऑप्शन है वास्तविक सीधा, आभासी सीधा, आभासी उल्टा, वास्तविक उल्टा। तो फ्रेंड्स जो उत्तल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह हमेशा आभासी और सीधा बनता है। तो इसका सही जवाब होगा आपका डी। आप याद रखिएगा कि उत्तल दर्पण के द्वारा सिर्फ एक ही प्रतिबिंब बनता है, वह भी आभासी और सीधा बनता है। तो इसका सही जवाब आपका होगा बी। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है। आपको बताना कि जो निर्वात होता है ना उसमें प्रकाश की चाल हमेशा कितनी होती है, इसको याद रखिएगा। वायु में पूछे प्रकाश की चाल या निर्वात में प्रकाश की चाल, वो हमेशा याद रखिए तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड होता है। कितना होता है? तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। चलिए ऑप्शन देखते हैं। जब ऑप्शन देखेंगे तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी, तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। तो निर्वात में प्रकाश की चाल कितना होता है फ्रेंड्स? तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकेंड। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी की अवतल लेंस की क्षमता होती है। देखिए ऑप्शन है माइनस टू डी, डी मतलब यहाँ पे फ्रेंड डायोप्टर है, प्लस टू डी, माइनस जीरो दशमलव टू डी, प्लस जीरो दशमलव टू डी। देखिए पहले क्षमता को पी से देखा था, पी इक्वल टू क्या होता है। अब यहाँ पे देखिए कि क्या है, सेंटीमीटर में रहेगा तो आप सौ बटा के एफ रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे सौ है, एफ का मान कितना है पचास, देखिए पचास के पचास दो बार में। अब देखिए फ्रेंड्स दो तो आया ठीक, आपका दो आया है, लेकिन अब यहाँ पे ऑप्शन में देखेंगे तो दो दो जगह दिया है, क्या दिया माइनस टू डी दिया है प्लस टू डी। तो आप अवतल लेंस की क्षमता को हमेशा याद रखिएगा, जो अवतल लेंस की क्षमता होता है माइनस में होता है। इसका मतलब जो आप आंसर आएगा माइनस टू डी आएगा, क्या आएगा माइनस टू डी। चलिए अब माइनस टू डी देखिए ऑप्शन में कहाँ है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो आपका ए वाला सही है माइनस टू डी। आपके सामने ये अगला नंबर का सवाल है, ठीक है, कि एक उत्तल लेंस की क्षमता टू डायोप्टर है, इसकी फोकस दूरी होगी। अब देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन को पहले इस सवाल को हल करने से पहले ऑप्शन को देख लीजिएगा, ऑप्शन किसमें दिया है। जब फ्रेंड्स ऑप्शन देखेंगे आप तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर में दिया है, तो आपका पी बरा क्या बताए थे सौ बटा की एफ, ठीक है। आपको यहाँ पे पी का मान दिया है टू, सौ और एफ, ठीक है। यहाँ एफ का मान पूछ रहा है तो एफ को यहाँ पर कर लीजिए और सौ बटा के दो कर लीजिए, दो का भाग देंगे कितना आएगा पचास, और सेंटीमीटर में लिखा है तो सेंटीमीटर में लिख लीजिए। ये आपका क्या हो जाएगा सही जवाब होगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका पचास सेंटीमीटर, तो इसका सही जवाब होगा बी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके बीस महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न आपके कंप्लीट होते हैं। फ्रेंड्स यदि आप इतना जो आज प्रश्न कराए हैं, आप यदि इस प्रश्नों को देख लेते हैं तो आप बोर्ड के एग्जाम में आपसे एक भी प्रश्न गलती नहीं होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।